Welcome to CULT CINEMA. दोस्तों, आप लोग कौन सी मूवी देखने जा रहे हो? एक हिस्टोरिकल मूवी जो कि चोला एम्पायर के इतिहास पे बेस्ड है, या फिर एक हिस्ट्री सीटर की मूवी जिसे हम अपराधी कहते हैं? दरअसल ये मेरा क्वेश्चन नहीं है, ये कुछ बड़बोले लोगों का क्वेश्चन है जो कि ये पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहे हैं कि vikramvedha तो भाई रीमेक मूवी है और इसमें कुछ मज़ा नहीं आने वाला है, बहुत हल्की मूवी है, इसलिए आप सभी को इतिहास पर बनी फिल्मों को देखना चाहिए। ठीक है, मैं मानता हूँ कि ये फिल्म रीमेक है, लेकिन इस फिल्म को बनाया किसने? उन्हीं डायरेक्टर्स ने बनाया है जिन्होंने ओरिजिनल vikramvedha बनाई थी। And I am very sure कि इन लोगों से बहुत ज़्यादा उन डायरेक्टर्स को आर्ट की परख है। बात करें अगर ponniyinselvan फिल्म की, तो ये फिल्म साउथ इंडिया में advancebooking report के हिसाब से धमाल मचा सकती है, लेकिन नॉर्थ साइड में इस फिल्म का कुछ बज़ और हाइप देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये पिक्चर हिंदी लैंग्वेज में चल नहीं सकती, क्योंकि अगर इस फिल्म का कॉन्टेंट अच्छा रहा तो वर्ड ऑफ माउथ पॉपुलैरिटी से ये फिल्म नॉर्थ में भी ब्लॉकबस्टर हो सकती है, जैसा कि हमने बाहुबली 1 और kgf 1 के टाइम देखा था। आपको ये भी बता दूं कि इस फिल्म का ओवरसीज़ मार्केट में advancebooking collection काफ़ी अच्छा आ रहा है और ये क्रेज़ है rrr की सक्सेस का। rrr के पॉपुलैरिटी के बाद सारे फॉरेनर्स की नज़र इंडियन मूवीज़ पे है। और अगर बात करें vikramvedha मूवी की, तो इस मूवी का advancebooking collection बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है, जबकि इस फिल्म को सबसे ज़्यादा शोज़ मिले हुए हैं। इसका दो ही रीज़न दे सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। सबसे पहली बात कि इस फिल्म की मार्केटिंग और प्रमोशनल स्ट्रेटजी बहुत ख़राब है। इस फिल्म के बज़ का कारण सिर्फ hrithik roshan है और hrithik roshan अभी तक किसी भी शोज़ में हमें नहीं दिखे हैं। उनको लोगों के बीच जाना चाहिए था, खासकर यंगस्टर्स के बीच, जहां पर उनकी मूवी प्रमोट होती और वो काफ़ी सारे कैंपेन्स भी लॉन्च कर सकते थे। अब दूसरा रीज़न काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि brahmastra देखने के बाद काफ़ी सारे लोग ऐसा सोच रहे हैं कि अभी-अभी तो हम फिल्म देख कर आए हैं, अब इस फिल्म में क्या खास है कि हम इसे भी देखने जाएँ। लेकिन ये सब रीजंस देने के बावजूद भी मुझे ऐसा लगता है कि ये फिल्म चल जाएगी, क्योंकि hrithik roshan की फ़ैन फॉलोइंग क्रेजी है। वो hrithik को इस अवतार में देखने ज़रूर जाएंगे और अगर ये फिल्म पब्लिक को पसंद आ गई तो इस फिल्म को बवाल मचाने से कोई रोक नहीं सकता। और इस टाइप की वीडियोस अगर आपको पसंद आती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तब तक मैं चलता हूँ, ओके बाय।